स्टूडेंट्स, आपका लेट्स लर्न इंग्लिश का चैप्टर नंबर फर्स्ट है। इस चैप्टर में Swami Vivekananda के बारे में बताया गया है। Parliament of world's religions, parliament of world's religions यानी पार्लियामेंट संसद ऑफ वर्ल्ड्स रिलीजन्स यानी विश्व के धर्मों की संसद या सभा। Swami Vivekananda on the platform, अब Swami Vivekananda कहाँ थे? प्लेटफॉर्म पे थे। Of the parliament, parliament of religions यानी सर्वधर्म के संसद के मंच पर थे। Swami Vivekananda was a great saint of India. Swami Vivekananda Bharat के महान संत थे। ही रिप्रेजेंटेड इंडिया, उन्होंने इंडिया का प्रतिनिधित्व, रिप्रेजेंटेड यानी क्या होता है, प्रतिनिधित्व किया in the parliament of religions. किस रूप में किया उन्होंने? यानी धर्मों के, विश्व के धर्मों की सभा का मंचन किया। नेक्स्ट देखिए, it was held in America, जो कि कहाँ थी? अमेरिका में थी। ऑन 11 सितंबर 1893, यानी कहाँ पे आयोजन किया गया था, कहाँ पर थी? अमेरिका में 11 सितंबर 1893 में इसका आयोजन किया गया था, यानी वो वहाँ थी। ही एड्रेस्ड, उन्होंने एड्रेस किया ऑडियंस को बाय सेइंग, यह कहकर, sisters and brothers of America, यानी बहनों और भाइयों, यानी अमेरिका के बहनों और भाइयों कहकर उनका संबोधन किया। ऑल द पीपल, यानी जो सारे लोग थे, उन्होंने क्लैप्ड किया, तालियां बजाई for a long time on this, यानी इसके लिए बहुत देर तक तालियां बजाई। This address has a basic value of great Indian culture, यानी ये जो इन्होंने संबोधन किया था इसकी इंडियन कल्चर में, भारतीय संस्कृति में बहुत वैल्यू है, बहुत महत्व है। दिस वैल्यू इज, ये वैल्यू क्या है? वसुदेव कुटुंबकम। क्या है? वसुदेव कुटुंबकम। इट मीन्स, इसका अर्थ क्या है? The whole world is our family, यानी जो पूरा विश्व है इज़ आवर फैमिली, वो हमारा परिवार है। आपको ये लेसन समझ में आ गया होगा। इस लेसन के बारे में क्या है, इस लेसन में क्या दिया गया है, Swami Vivekananda के बारे में दिया गया है, यानी विश्व के धर्मों की जो ये संसद है, सभा है, इसका मंचन कर रहे हैं Swami Vivekananda, जो कि कब की गई थी, जिनको ग्रेट सेंट माना जाता है इंडिया का।
उन्होंने अमेरिका में किया था ये मंचन। कब? 11 सितंबर 1893 को। ही एड्रेस द ऑडियंस, उन्होंने संबोधन किया था लोगों का, क्या कहकर? अमेरिका के बहनों और भाइयों कहकर उनका संबोधन किया था। इसके लिए all the people clapped for a long time on this, इसके लिए लोगों ने बहुत देर तक तालियां बजाई। दिस एड्रेस, यानी जो इन्होंने एड्रेस किया था, बताया था, हैज़ ए बेसिक वैल्यू, यानी इसकी क्या है, बेसिक वैल्यू है, वैल्यू है, महत्व है ऑफ ग्रेट इंडियन कल्चर, यानी भारतीय संस्कृति में इसकी बहुत वैल्यू है। दिस वैल्यू इज, इस वैल्यू को क्या कहते हैं हम? वसुधैव कुटुंबकम। क्या बोलते हैं? वसुधैव कुटुंबकम बोलते हैं। इट मीन्स, इसका अर्थ है the whole world is our family, यानी पूरा विश्व हमारा परिवार है। तो स्टूडेंट्स आगे देखिए पेज नंबर टेन पे, उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरानी बोधत, उठो जागो रुको नहीं, उठो जागो रुको नहीं लिखा हुआ है। अब इसका हिंदी में अर्थ क्या है देखो, हिंदी में अर्थ है उठो जागो रुको नहीं जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए, यानी उठो जागो रुको नहीं जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। इसी का इंग्लिश में ट्रांसलेशन है arise awake stop not until the goal is reached. उठो जागो स्टॉप नॉट, मत रुको जब तक द गोल इज रीच्ड, यानी लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। भारत जागो विश्व जगाओ। स्टूडेंट्स आगे आपके पेज नंबर इलेवन पे ग्लोसरी दी गई है। ग्लोसरी में है सेंट यानी संत, रिलीजन यानी धर्म, पार्लियामेंट यानी संसद या सभा, ऑडियंस श्रोता, एड्रेस संबोधन करना, कल्चर संस्कृति, वर्ल्ड संसार। Okay students, next activity first में आपके क्या दिया गया है? टिक मार्क राइट और ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स पे हमें टिक करना है मार्क को। फर्स्ट लाइन है Swami Vivekananda was a great saint of India. Swami Vivekananda Bharat के महान संत थे। यस या नो? यस, अपनों ने फर्स्ट लाइन में ही पढ़ा था। इट्स मीन ये क्या है? ट्रू है, यानी सही है, तो आपको ट्रू पे टिक करना है। The parliament of religions was held in America, यानी जो संसद थी धर्मों की वो अमेरिका में आयोजित की गई थी। यस, तो ये भी क्या है हमारा ट्रू।
Vasudhaiva Kutumbakam means the whole world is our family, यानी वसुधैव कुटुंबकम का अर्थ यानी पूरा विश्व ही हमारा परिवार है। यस, तो तीनों क्या है? ट्रू है। ट्रू यानी सही है। ये तीनों लाइंस क्या है? सही है, जो कि हमारी बुक्स में आई हुई है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ग्लोसरी को लर्न करना है। नेक्स्ट आपको इनमें ट्रू फॉल्स जो मैंने आपको टिक कराए हैं वैसे बुक के अंदर ही आपको इनको टिक करना है। स्टूडेंट्स आगे देखिए आपके one and more than one, यानी एक और एक से ज़्यादा। आपको क्या करना है? एक और एक से ज़्यादा इनको लिखना है कि एक या एक से ज़्यादा क्या है। Sister, sisters, brother, brothers. The word sister shows one sister, यानी जो वर्ड सिस्टर है फर्स्ट ऑफ ऑल वाला आपको क्या शो कर रहा है? वन सिस्टर, यानी एक ही sister. The word sisters show that more than one sister, जो सिस्टर है वो सिस्टर्स है वो शो कर रहा है कि वो एक से ज़्यादा बहनें। Second, brother and brothers. The word brother shows one brother, जो वर्ड ब्रदर है वो शो कर रहा है एक भाई। The word brother shows more than one brother, यानी जो दूसरा ब्रदर है वो शो कर रहा है एक से ज़्यादा भाई। तो नेक्स्ट पेज में देखिए आप, चेंज द फॉलोइंग वर्ड्स। अब अपने को क्या करना है, नीचे बॉक्स में वर्ड्स हैं उनको चेंज करना है। वन, एक साइड वन लिखा हुआ है, दूसरी साइड मोर देन वन यानी एक से ज़्यादा लिखा हुआ है। आपको क्या करना है, टाइगर का क्या हो जाएगा? टाइगर्स। टाइगर का क्या हो जाएगा? Tigers, T I G E R S, tigers. Lion का lions, L I O N S, lions. Boy का boys, B O Y S, boys. Girl का girls, G I R L S, girls. Cow का cows, C O W S. Book का books, B double O K S, books.
नेक्स्ट में भी आपको ऐसे ही करना है। Song, songs, bag, bags, scooter का स्कूटर्स। नेक्स्ट बॉक्स है ना, डोर का डोर्स, कार का कार्स, बॉल का बॉल्स। हाँ तो स्टूडेंट्स ये दो बॉक्स दिए हैं ना मैंने, एक तो ये वाला बॉक्स, एक ये वाला बॉक्स। आपको ये आपका होमवर्क है, आपको अपनी नोटबुक के अंदर जैसे फर्स्ट वन में टाइगर लिखा हुआ है तो टाइगर के आगे आपको एस लगा देना है। सॉन्ग का सॉन्ग्स, बैग का बैग्स, ये दूसरे बॉक्सेस में लाइन्स है ना, इनके अंदर आपको मोर देन वन यानी एक से ज़्यादा बनाना है। टाइगर यानी एक टाइगर, टाइगर्स यानी एक से ज़्यादा टाइगर्स। ये दोनों बॉक्सेस को आपको अपनी बुक के अंदर फिल करना है। तो स्टूडेंट्स आपके पेज नंबर नेक्स्ट पेज पे देखिए, पेज नंबर थर्टीन पे आपका लेट्स पिक वोवल। हमें क्या करना है, वोवल ए को स्पिक करना है। First of all bat, cat, hat, mat, rat. अब इसमें वोवल ए एन को शो करना है। Fan, man, pan, ran and van. Okay students, इनको बस आपको मेरे पीछे पीछे स्पीक यानी बोलना है। Bat, cat, hat, mat, rat, fan, man, pan, ran, van. तो आपका ये चैप्टर फर्स्ट यहाँ कंप्लीट हो चुका है। जो बुक वर्क था मैंने आपको बता दिया है आपको बुक वर्क कैसे करना है, और उस जो चैप्टर को पढ़ाया उसको अपने किसी की हेल्प लेके आपको इनको पढ़ना है। ग्लोसरी याद करनी है, ट्रू फॉल्स बुक के अंदर ही करने हैं, और वन और मोर देन वन उनको भी बुक के अंदर करके समझना है। Okay students, bye bye, take care.